Hello, good morning dear students. आज हम राजस्थान के भूगोल से राजस्थान की मिट्टियों का वैज्ञानिक पद्धति के अनुसार वर्गीकरण को डिस्कस करेंगे। देखिए, मिट्टियों का वैज्ञानिक वर्गीकरण अमेरिकी कृषि विभाग के वैज्ञानिकों द्वारा किया गया था और ये सर्वमान्य वर्गीकरण है। और देखिए, इस वीडियो को आप ध्यान से सुनिएगा क्योंकि ये जो साइंटिफिक क्लासिफिकेशन है सॉइल का, इससे काफ़ी क्वेश्चंस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं राजस्थान की मिट्टियों का वैज्ञानिक पद्धति के अनुसार वर्गीकरण। वैज्ञानिक पद्धति के अनुसार राजस्थान में पाँच प्रकार की मिट्टियाँ पाई जाती हैं। वो हैं एरिडोसोल, एल्फीसोल्स, एंटीसोल्स, इंसेप्टिसोल्स और वर्टिसोल मिट्टियाँ। अब ये एरिडोसोल, एल्फीसोल्स, एंटीसोल, इंसेप्टिसोल्स और वर्टिसोल मिट्टियाँ क्या हैं, उनकी क्या विशेषताएँ हैं और राजस्थान में किन-किन क्षेत्रों में इनका विस्तार है, किन-किन जिलों में ये मिट्टियाँ पाई जाती हैं, इनके बारे में हम जानते हैं। तो इस क्रम में सबसे पहले हम लेते हैं एरिडोसोल मिट्टी को। देखिए, एरिडोसोल मिट्टी एक शुष्क मिट्टी है और ये एक खनिज मृदा है जो अधिकतर शुष्क जलवायु वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। एरिडोसोल मिट्टी का जो विस्तार है राजस्थान में, वो मुख्य रूप से चूरू, सीकर, झुंझुनू, नागौर, जोधपुर, पाली और जालौर जिलों में पाया जाता है। इस मिट्टी की अगर हम विशेषताओं की बात करें तो हम कह सकते हैं कि ये मिट्टी राजस्थान के मरुस्थलीय, अर्ध मरुस्थलीय व शुष्क जलवायु वाले भागों में पाई जाती है। एरिडोसोल मिट्टी में जैविक तत्व का अभाव पाया जाता है। ये मिट्टी कृषि के लिए अनुपयुक्त मिट्टी है। इस मिट्टी में नमी की मात्रा बिल्कुल नगण्य होती है और क्योंकि इसमें जल संग्रहण क्षमता कम होती है। इस मिट्टी में लवणता की मात्रा हमें अधिक देखने को मिलती है। एरिडोसोल मिट्टी के दो उपवर्ग हैं और वो हैं कैम्बो ऑर्थिड्स मिट्टी और कैल्सी ऑर्थिड्स मिट्टी। राजस्थान में कैम्बो ऑर्थिड्स मिट्टी जालौर, चूरू, सीकर, जोधपुर, पाली, बाड़मेर और झुंझुनू में पाई जाती है। वहीं कैल्सी ऑर्थिड जो मिट्टी है वो जोधपुर, जालौर, पाली, बाड़मेर, नागौर, सीकर, चूरू, श्री गंगानगर और झुंझुनू जिलों में पाई जाती है। एरिडोसोल मिट्टी राजस्थान की रेतीली बालुई मिट्टी, धूसर मटियार मिट्टी और दोमट मिट्टी के समान है। तो आपको क्लियर हो गया एरिडोसोल मिट्टी के बारे में। अब हम नेक्स्ट मिट्टी की के प्रकार की ओर चलते हैं और वो है एल्फिसोल। देखिए, एल्फिसोल मिट्टी जो है एक प्रकार से जलोढ़ मिट्टी है।
अगर हम राजस्थान में एल्फिसोल मिट्टी के वितरण को देखें तो ये विशेष रूप से जयपुर, दौसा, अलवर, भरतपुर, सवाई माधोपुर, टोंक, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा, राजसमंद, उदयपुर, डूंगरपुर, बूंदी, कोटा, बारां और झालावाड़ जिलों के अधिकांश क्षेत्रों में पाई जाती है। एल्फिसोल मिट्टी की अगर सॉइल प्रोफ़ाइल या मिट्टी परिच्छेद, मृदा परिच्छेदिका को हम देखें तो ये मध्यम से लेकर पूर्ण विकसित तक होती है। इन मृदाओं में ऑर्जलिक संस्तर उपस्थित होता है और इस मृदा की जो ऊपरी सतह है वो मटिया, उसमें मटियारी मिट्टी का प्रतिशत हमें अधिक देखने को मिलता है। ये जो मृदा है कृषि की दृष्टि से उपजाऊ होती है। राजस्थान में भूरी मटियार और लो, लाल दोमट जो मिट्टी है वो एल्फिसोल मिट्टी के समान है। एल्फिसोल जो मिट्टी है उसका एक ही उपवर्ग पाया जाता है और वो है हैप्लुस्ताल्फस वर्ग, ये आपको ध्यान रखना है। तो क्लियर हो गया एल्फिसोल मिट्टी राजस्थान में किन किन क्षेत्रों से पाई जाती है और जलोढ़ मिट्टी और ये भूरी मटियार और लाल दोमट मिट्टी के समान है और कृषि के लिए उपजाऊ है। अगला जो प्रकार है मिट्टी का वो है एंटीसोल मिट्टी। देखिए एंटीसोल मिट्टी पीली भूरी मिट्टी के बराबर है। ये जो एंटीसोल मृदा वर्ग है इसके अंतर्गत भिन्न भिन्न प्रकार की जलवायु में स्थित मृदाओं का समावेश हमें देखने को मिलता है। पश्चिमी राजस्थान के लगभग सभी जिलों में एंटीसोल समूह की मृदाएँ पाई जाती हैं। एंटीसोल समूह की जो मृदाएँ हैं उनका रंग हल्का पीला भूरा होता है। और राजस्थान की यदि हम बात करें तो विशेष रूप से जो पश्चिमी राजस्थान के भाग हैं वहाँ एंटीसोल समूह की मृदाएँ हमें देखने को मिलती हैं। राजस्थान के लगभग छत्तीस पॉइंट पचासी प्रतिशत भाग पर एंटीसोल समूह की मृदाओं का विस्तार देखने को मिलता है। ये जो एंटीसोल समूह है इसके चार उपवर्ग हैं और चार उपवर्ग कौन कौन से हैं? क्वार्ट्जीसामेंट्स, टेरीफ्लुएंट्स, ऑस्टिफ्लुएंट्स और टोरीसामेंट्स, ये चार उपवर्ग हैं। अब देखिए जो क्वार्ट्जीसामेंट उपवर्ग की मिट्टियाँ हैं ये विशेष रूप से जैसलमेर के दक्षिण पश्चिमी भाग में, बाड़मेर के उत्तर में, भीलवाड़ा, बूंदी व चित्तौड़गढ़ में पाई जाती है। टोरीफ्लुएंट्स जो मिट्टी है वो राजस्थान के घग्गर नदी के मैदान, बीकानेर, श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ जिलों में पाई जाती है। ये जो टरी फ्लुएंट्स जो मिट्टी है ये राजस्थान की जो मटियार दोमट मिट्टी है उसके समान होती है, ये आपको ध्यान रखना है।
एंटीसोल मृदा समूह का जो तीसरा उपवर्ग है ऑस्टिफ्लुएंट्स, तो देखिए ऑस्टिफ्लुएंट मिट्टी अलवर, भरतपुर, धौलपुर व दौसा में पाई जाती है और पीली भूरी दोमट व बालुई दोमट जो मिट्टी है वो ओस्टिफ्लुएंट मिट्टी के समान है। चौथा जो मृदा वर्ग है वो है टेरी टोरीसेमेंट्स। ये टोरीसेमेंट मिट्टी जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, जयपुर व अजमेर जिलों में पाई जाती है। टोरीसेमेंट्स मिट्टी राजस्थान की टीबेदार, पीली भूरी, बालुई, भूरी दोमट मिट्टी के समान है। तो ये क्लियर हो गया आपको जो एंटीसोल मिट्टी है उसके बारे में। राज्य के इसकी विशेषता ये है कि राज्य के लगभग छत्तीस पॉइंट पिचासी प्रतिशत भाग पर एंटीसोल मृदा समूह की मिट्टियाँ पाई जाती हैं और इसके जो चार वर्ग हैं वो सभी प्रकार के वर्ग हमारे राजस्थान के जिलों में पाए जाते हैं। अब नेक्स्ट हम चलते हैं इंसेप्टिसोल मिट्टी की ओर। देखिए इंसेप्टिसोल एक आर्द्र मिट्टी है और अर्धशुष्क से लेकर आर्द्र जलवायु तक ये मिट्टियाँ पाई जाती हैं, यानी दोनों ही प्रकार के जलवायु पाई जाती हैं। अर्धशुष्क जलवायु में भी इस मिट्टी के मृदा समूह के मिट्टियाँ पाई जाएंगी तो आर्द्र जलवायु में भी इंसेप्टिसोल मृदा समूह की मिट्टियाँ पाई जाएंगी। केवल शुष्क जलवायु वाले क्षेत्रों में इंसेप्टिसोल समूह की मृदाएं नहीं पाई जाती। राजस्थान में इंसेप्टिसोल समूह की मृदाएं सिरोही, पाली, राजसमंद, उदयपुर, भीलवाड़ा और चित्तौड़गढ़ जिलों में पाई जाती हैं। विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। इनके अलावा इस समूह की जो मृदाएं हैं वो जयपुर, दौसा, अलवर, सवाई माधोपुर और झालावाड़ जिलों के जलोढ़ मिट्टी वाले क्षेत्र में भी हमें देखने को मिलती हैं। ये जो मृदा समूह है, इंसेप्टिसोल मृदा समूह है, ये भी कृषि कार्यों के लिए बहुत उपयुक्त मृदा समूह है और जलोढ़ मिट्टी के समान है। और इस इंसेप्टिसोल मृदा समूह का एक उपवर्ग है और वो है उस्टोक्रैप्टस वर्ग। अब अगला जो मिट्टी का प्रकार है वो है वर्टिसोल मिट्टी। देखिए वर्टिसोल मिट्टी काली मिट्टी के समान होती है और ये वर्टिसोल जो मिट्टियां हैं हमारे राजस्थान में विशेष रूप से जो डक्कन लावा का पठारी भाग है, हाड़ौती का पठार जिसे हम कहते हैं, उस क्षेत्र में वर्टिसोल मिट्टियां पाई जाती हैं और विशेष रूप से झालावाड़, बारां, कोटा और बूंदी जिलों में वर्टिसोल मिट्टियों का विस्तार हमें देखने को मिलता है। आ, इसकी इन चारों जिलों के अलावा कुछ क्षेत्र हैं जैसे सवाई माधोपुर, भरतपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़ जिलों के, वहाँ पर भी वर्टिसोल समूह की मृदाएं हमें देखने को मिलती हैं।
ये जो वर्टिसोल समूह की मृदाएँ हैं, ये इनमें बहुत ज़्यादा क्ले की मात्रा उपस्थित होती है, यानी बहुत ज़्यादा फाइन जो पार्टिकल है सॉइल के वो होते हैं और काफ़ी चिकनी मिट्टियाँ कहलाती हैं ये। और इन मिट्टियों में नमी को अवशोषित करके, धारण करके रखने की जो क्षमता है वो बहुत अधिक होती है। गर्मियों के समय में इस मृदा समूह की जो पृथ्वी है, धरातल है, वहाँ पर दरारें पड़ जाती हैं। और ये जो काली मिट्टियाँ हैं, ये विशेष रूप से जितनी भी हमारी व्यापारिक फसलें हैं उनके लिए काफ़ी उपयुक्त हैं। इन मिट्टियों को कपासी, काली व रेगुड़ मिट्टी भी कहा जाता है। और इस मिट्टी के उपसमूहों की, उपवर्गों की हम बात करें तो दो उपवर्ग पाए जाते हैं वर्टिसोल मिट्टी के, जो हैं क्रोमस्टर्स और पॉलिस्टर्स वर्ग। तो क्रोमस्टर्स और पॉलिस्टर्स जो वर्ग हैं वो दो उपवर्ग हैं इस मृदा समूह के। तो ये जो पांचों मृदा समूह थे, ये हमारे साइंटिफिक क्लासिफिकेशन था सॉइल का, जो आपको ध्यान रखना है कि पहले तो क्षेत्र विशेष को ध्यान रखना है कि कौन सा मृदा समूह किन क्षेत्रों में पाया जाता है, उनकी क्या विशेषताएं हैं और उनके क्या-क्या उपवर्ग हैं।